हेलो दोस्तों, welcome back. तो आ चुके हैं आप सबके लिए एक नया वीडियो लेकर गई। यहाँ पे जैसे कि आपने शायद से न्यूज़ सुन लिया होगा कि Virat Kohli अभी जो ग्रोइन इंजरी के वजह से जो पहले ओडीआई मैच से बाहर हो चुके हैं। जहाँ पे दोस्तों मैंने कल ही वीडियो बनाया था कि Virat Kohli पास काफ़ी अच्छा मौका है, टीम इंडिया उनको बैक कर रही है और बैक करने ही वाली है। तो फिर यहाँ पे वनडे मैचेस जो तीन होने वाले हैं वहाँ पे इनके पास मौका था कि यहाँ से जो कम किया जाए, फॉर्म में वापस आया जाए। लेकिन गाइस यहाँ पे अभी यहाँ पे न्यूज़ आ रही है कि थर्ड टी में उनको जो ग्रोइन इंजरी हुई, जिस वजह से अभी डाउटफुल है पहले ओडीआई मैच के लिए। तो फिर यहाँ पे इस ओडीआई मैच की क्या playing 11 होगी, Virat Kohli नहीं है तो फिर कौन सा प्लेयर यहाँ पे खेलेगा, साथ ही बहुत सारे पोजीशन पे जो प्लेयर चेंज भी होने वाले हैं, तो फिर उसके बारे में बात करेंगे। वीडियो को आप देखना, वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो एक लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो तो सब्सक्राइब कर लो। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि आज से जो हमें वनडे मैच स्टार्ट होते हुए देखने को मिलेगा। और गाइस यहाँ पे टाइमिंग के बारे में बात करा जाए तो फिर साढ़े पाँच बजे शाम में इंडिया में हमें जो ये मैच स्टार्ट होते हुए देखने को मिलेगा। और दोस्तों बात करा जाए तो फिर पहला ओडीआई मैच आज होने वाला है, उसके बाद जो एक दिन का गैप है फिर दूसरा, और फिर एक दिन का गैप है और फिर तीसरा वनडे मैच जो यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। मतलब आप ये शेड्यूल देखो तो फिर थोड़ा सा बिजी यहाँ से आपको जोश लगेगा, लेकिन गाइस यहाँ पे टाइमिंग मैं आप सबको कन्फर्म करा देता हूँ कि साढ़े पाँच बजे शाम से जो पहला बॉल स्टार्ट हो जाने वाला है। तो फिर ये यहाँ पे उसके बाद बात करते हैं Virat Kohli के बारे में। जैसे मैंने बात करा कि Virat Kohli को लेके यहाँ पे डाउट है कि Virat Kohli शायद से ना खेले, तो फिर ये यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली विराट नहीं है तो फिर श्रेयस अय्यर टीम में वापस आ जाएंगे। और पहले भी बहुत बार हो चुका है कि जब Virat Kohli नहीं रहते तो फिर श्रेयस अय्यर जो तीन नंबर पे खेले, तो फिर यहाँ पे भी बहुत हद तक चांसेस है, लगभग से 99% ऐसे चांसेस है कि श्रेयस अय्यर टीम में आ जाने वाले हैं। तो फिर दोस्तों यहाँ पे एक बार जो स्टार्टिंग से बात करें थे ओपनर से लेके मैं आप सबको ग्यारह प्लेयर के बारे में बता देता हूं कि कौन सा playing 11 जो टीम इंडिया उतार सकती है। तो फिर सबसे पहले बात करते हैं ओपनर्स में, तो फिर मेरे हिसाब से यहाँ पे रोहित शर्मा के साथ शिखर धवन ओपन करने वाले हैं और तीन नंबर पे जैसे मैंने बात करा कि तीन नंबर पे श्रेयस अय्यर खेलने वाले हैं, चार नंबर पे सूर्य कुमार यादव रहेंगे, पांच नंबर पे ऋषभ पंत, छह नंबर पे हार्दिक पांड्या, सात नंबर पे रविंद्र जडेजा, आठ नंबर पे यहाँ पे शार्दुल ठाकुर या फिर प्रसिद्ध कृष्णा में से कोई एक खेलने वाला है। यहाँ पे दोनों के चांसेस जो इक्वल लग रहे हैं। उसके बाद नौ नंबर पे मोहम्मद शमी, दस नंबर पे जसप्रीत बुमराह और ग्यारह नंबर पे यूजी चहल। तो फिर ये यहाँ पे मोस्ट प्रोबेबली जो यही playing 11 के साथ टीम इंडिया उतरने वाली है, क्योंकि जैसे कि मैंने बात करा शिखर धवन की यहाँ पे एंट्री हो जाएगी ओपनर के रूप में स्क्वाड में है तो फिर वो खेलेंगे। मोहम्मद शमी की भी एंट्री होगी स्क्वाड में, साथ ही शार्दुल ठाकुर प्रसिद्ध कृष्णा में यहाँ पे डाउट है कि कौन खेलेगा। मेरे हिसाब से शार्दुल ठाकुर को अगर मौका मिलता है तो फिर वो जो थोड़ी सी बैटिंग को भी और मजबूत करते हैं और प्रसिद्ध कृष्णा भी खेलते हैं तो फिर वो भी कोई बुरे ऑप्शन नहीं है। तो फिर इस टीम यहाँ से काफी ज्यादा अच्छा लग रहा है। और जैसे मैंने यहाँ पे बात करा स्टार्टिंग में कि Virat Kohli डाउटफुल है, तो फिर यहाँ पे ऐसा भी नहीं है कि अभी जो बाहर ही हो चुके हैं, अगर यहाँ पे अगर इंजरी ठीक हो जाती है तो फिर शायद से खेल भी सकते हैं, लेकिन बहुत हद तक चांसेस है कि Virat Kohli यहाँ से पहला वनडे मैच जो मिस करने वाले हैं। तो भी जो मैंने आप सबको यहाँ पे playing 11 बताया, तो फिर मोस्ट प्रोबेबली जो यही playing 11 के साथ जो टीम इंडिया उतरने वाली है। तो फिर यहाँ पे आप लोगों की क्या ओपिनियन है वो आप लोग नीचे कमेंट करके जो बताना।
आपको क्या लगता है कि कौन सा प्लेयर जो playing 11 में खेलने वाला है और कौन सा प्लेयर जो बाहर रहने वाला है और कौन से प्लेयर को यहाँ से मौका भी मिलना चाहिए। तो भी दोस्तों आज के लिए इतना ही। तो उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई, पसंद आई तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो तो सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।